20 घंटे, एक घंटे में 6 मिनिट और हर मिनिट में 270 बच्चे इस रफ्तार के साथ साल 2023 में दुनिया की आबादी 8 अरब हो गी यूं तो 19 सदी की शुरुआत में ही वर्ल पॉपलेशन एक अरब हो गई थी लेकिन इसके महज 220 सालों बाद विश्व भर में 8 अरब लोग होने जा रही हैं दुनिया के आबादी 2011 में 7 अरब हो गई थी तो वर्ल पॉपलेशन डे के मौके पर चानते हैं दुनिया के 8 अरब होने के पीछे के 5 एहम कारण आबादी के सेज रफ्तार के पीछे पहला कारण है जन्मदर का लगातार अधिक रहना 18 सदी से 20 सदी के अंत तक जन्मदर काफी तेज थी करीब 200 साल पहले तक एक महिला औसतन 6 बच्चों को जन्म देती थी ये इस पिछी देड़ सो वर्षों तक बनी रही इसमें मामुली से गिरावट आई 1950 में उस वक्त हर महिला औसतन 5 बच्चों को जन्म दे रही थी 1950 के बाद से जन्मदर लगातार गिरती रही आज दुनिया में एक महिला औसतन 2 बच्चों को जन्म दे रही है दूसरा कारण बढ़ती लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट अगर हम लाइफ एक्सपेक्टेंसी देखें तो पता चलता है कि साल 1770 में आम इंसान की मौत 28 साल में ही हो जाती थी वही अब 72 साल में होती है 28 सदी से ही पूरे विश्व में लाइफ एक्सपेक्टेंसी लगातार बढ़ती आ रही है आज तीस देश ऐसे हैं जहां लोगों की ओसत उम्र 80 से ज़्यादा है और सौ देशों में ओसत उम्र 70 के पार है भारत में याकडा 69.7 है तीसरा कारण मृत्यूदर में लगातार कमी मेडिकल साइंस में मिली कई कामियाबियों की वज़त से अब पहले के मुकाबले मौते काफी कम होती है अगर मृत्यूदर के आंख़ों पर नजर डाले तो पता चलता है कि 1950 में जहां 1000 में से 20 लोगों की मौत होती थी महीं अब घट कर 8 हो गई है चौथा कारण कॉंट्रसेप्शन को लेकर महिलाओं में जानकारी का भाव पहले महिलाओं में कॉंट्रसेप्शन और प्रेग्नेंसी रोकने के तरीकों को लेकर काफी कम जानकारी होती थी जिसके कारण न चाहते हुए भी जादा बच्चे होते थे एशिया लाटन अमेरिका और आफरिका के प्रगती शील देशु की बात करें तो साल 1907 में मात्र 9 प्रतिशत मेरिट कपल ही कॉंट्रसेप्शन का इस्तमाल करते थे लेकिन 1990 आते आते हर दो में से एक शादी शुदा जूड़े ने अंचाही प्रेग्नेंसी रोकने के लिए कॉंट्रसेप्शन का इस्तमाल करना शुरू कर दिया आज कॉंट्रसेप्शन को लेकर महिलाएं काफी जागरुक है 2015 के आंकडों के हिसाब से अब 64 प्रतिशत महिलाएं कॉंट्रसेप्शन का इस्तमाल करती है दुनिया के आबादी आठ अरब होने में पांचवा बड़ा कारण है शिशु मृत्युदर में भारी गिर्वडा सल 1990 में हरार में से 93 बच्चों की मौत होती थी वहें साल 2020 में ये आकड़ा सैतिस तक पहुँच चुका है ये अब तक का सबसे कम आकड़ा है तो ये थे पांच बड़े कारण जिनकी वर्षा